वाराणसी की जिला अदालत ने ज्ञानवापी मस्जिद के नीचे व्यास जी का तहखाने में पूजा पाठ की इजाजत दे दी थी और जिसके बाद से उस तहखाने में लगातार हर दिन पांच बार पूजा पाठ हो रही है। और अब व्यास जी के तहखाने का नाम भी बदल दिया गया है। काशी विद्वत परिषद ने व्यास जी के तहखाने का नाम बदलकर नया नाम ज्ञान तालगृह दिया है। अब उसे तहखाना नहीं, ज्ञान तालगृह कहा जाएगा। इस नाम पर अखिल भारतीय संत समिति ने भी मोहर लगा दी है। श्री काशी विद्वत परिषद ने ज्ञान तालगृह में अखंड रामायण का पाठ भी शुरू कर दिया है, जो सात दिन तक लगातार चलेगा। इसके लिए चार-चार घंटे पर पुजारियों को तैनात किया गया है। वहीं ज्ञान तालगृह में मौजूद देव विग्रहों के दर्शन पूजन के लिए बाहर रेड कारपेट बिछाई गई है।
वो जो तहखाना शब्द है वो ज्ञानवापी शब्द के साथ उसका अन्वय नहीं हो रहा है। किसी भी शब्द का किसी अर्थ के साथ अन्वय होना चाहिए। ज्ञान का मतलब होता है परम तत्व, परम तत्व की वापी, परम तत्व का कुआं, उसका अन्वय जो है तालगृह के साथ हो रहा है, तहखाने के साथ नहीं हो रहा है। इसलिए तालगृह उसका नाम रखा गया है। ज्ञानवापी तालगृह उसका नामकरण किया गया है। और वर्तमान में वहाँ पर रामायण का अखंड पाठ शुरू करा दिया गया है। चूंकि भगवान राम की मूर्ति मिली है, इसलिए भगवान राम को और हनुमान जी को रामचरितमानस का पारायण आरंभ करा दिया गया है, जो अखंड रामायण चल रहा है।